आप देख रहे हैं के वो सच रहे हैं ठाण ठाण बचाओ बचाओ करुना और रूदन भरी खूंज से राजगानी पटना समेथ पूरा पिहार भै के मारे धर धर काप रहा है फिर उसी दौर में 1990 से 2000 के दौर वाला वक्त प्रहा है कब कहां और कैसे कोई किसी को मौत की निन सुला दे यब है में सुवे की जनता जीने को आज गिवस हो चुका पिहार की राजधानी पटना में एक बार फिर से प्राद ही बेलगाम होते दिख रहे हैं राजधानी में लगतार ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जिसकी वज़ा से लोग अब पुलिस प्रसासन बड़ी सवाल उठा रहे हैं लौ एंड ओडर की पिताप पर रखकर अपरादी सर्याम अपराद को अंचाम देते दिख रहे हैं वहीं सूबे के मुख मंतरी अपने मुख मंतरी के प्रतम कारेकाल से लेकर अब तक स्वएं के पास ग्रेवी भाग को संभाले हुए इसकी अच्छी मोनेटरिंग की दुहाई देते नहीं था माननीय मुख मंतरी द्वारा जनका को बढ़ गलाने के लिए सिर्फ और सिर्फ लालू रावडी की सरकार को जंगल राज कहा जाना आएने में खुद का चेहरा दिखने जैसा ही लगा अगर लालू रावडी की सरकार में अपराज का तांडव देखा गया था तो फिल वक्त के हालिया वारदातों को देखकर नितीस कुमार की गटवंदन वाली सरकार में हर रोज खून से पटी राजधानी पटना समेत पूडे बिहार की सड़कों को देखकर भला कौन सा मंग इसे कहा जाए यह सच है कि अपराधी तो अपराध करेंगे किन्तु उन अपराधियों में जोब है पुलिस का होना चाहिए वह क्रिमिनल एवं फॉल्टिकल फैंगी सा देख रहा है ऐसे में अपराध का बाढ़ना सुभाविक है दूसरी तरह पुलिस का कहना है कि वो किसी करवाई नहीं करपाई है हालात ऐसे हैं कि परदेश के अन जीलों की बाते अगर छोड़कर सिर्फ राजधानी पटना की ही की जाया तो बता दे की विदेग कुछ एक महीनों में अपराध को चरम पर देखा जा सकता है राजधानी होने के नाते यहां पुलिस मुख्यल है यहां पर बीजी पी और ग्री सक्यू बैठते हैं ADG के अलावा IG, DIG के साथ ही वर्ये पुलिस अधिक्छक समेथ राजधानी को अपराध रोकने में मदद के लिए अलग से तीन तीन नगर पुलिस अधिक्छक हैं खुल मिलाकर कहें तो पुलिस का पूरा कुनबा इसी राजधानी पटना में कारे करता है दावा तो यह करता है कि हम 365 दिल चंता की सेवा में सक्रिये रखे हैं बावजूद पुलिस की इतनी बड़ी तादाद होने के बाद भी अपराधी इने मुझ चिडाते दिख रहे हैं रोंटे खड़े कर देने वाले वारदातों पर प्रकाश डालते हैं जो पुलिस महा निरेशत एवं वर्ये पुलिस अधिक्षा के साथ मुख्य मंतरी सह क्रिह मंतरी को मुझ चिरहाने के लिए कापी है पताते चले की पटना के बुद्धा कॉनली में बीस मई को मोटर साइकल सवार अपराधियों ने एक टेंट हाउस के संचालक पप्पु कुमार चौदरी को गोली मार दी थी इस दोरान अपराधियों ने मरा हुआ समझ कर चले गए थे लेकिन उसके बाद भी पप्पु ने होसला नहीं होया और पुलीस रिस्टेशन में जाकर रिपोर्ट धर्ज कराई जिसके बाद वो वही बिहोस होकर गिर गए उनके बिहोस होने पर पुलीस ने उनका इलाज कराया जिसके बाद उन्होंने दो लोगों के खिलाप नामजर मामला दर्ज कराया लेकिन इसके बाद ही पुलीस ने इस मामले पर कोई करवाई नहीं वहीं दूसरे मामले में 28 मार्च को हुली की सामबुध अकॉनली थाना के मर्च चन्द कदम की दूरी पर पुरानी दुस्मनी की बज़ा से अपराधी रंधीर सी की हत्या करने आये थे लेकिन इस तवरान उन्होंने उनके बड़े भाई विकास को गोली मारते लेकिन इस मामले पर भी पुलीस ने कुई भी करवाई नहीं इस पर S.P. Law & Order स्वर्ण प्रभाद ने बताया था इस दो पच्छों को पुराना विवाद चल रहा था पुर्म में अपराधी घटना मामले में नामजद रंधेर जेल भी जा चुका इन तोनों ही मामलों में अभी तक पुलीस की भुमिका को लेकर लोगों ने सवाल खड़े के पता दे कि राजधानी पटना में इन दिनों क्राइम का ग्राप लगतार बढ़ना है लौ & Order पुरी तरह से चर्मर आया हुआ है राजधानी में लगतार हत्या, लूप, अफ़रन, दुसकर्ण, तकैती और चोरी जैसी घटनाएं आया दिन सामने आ रहे है इसका अंदाजा इस बात से भी लगया जा सकता है कि बीते एक अगस से लेकर, बारा अगस के बीच अपरादियों ने जिस प्रकार, राजधानी पटना में, 16 लोगों की निर्मम हत्या की वह पटना पुलीस के लिए चुल्लू भर पानी में डूब मनाई जैसा होगा होस्टल से लेकर पीच सड़क पर, दुकान से लेकर घट और होस्टल तक अपरादी हत्या पर भरार हो जाते है यही नहीं इस तोरान बदमासों ने 6 अस्थानों को फैरिंग कर प्योजियों पर जान लेवा हमला कर, पुलीस को खुली चुनोती देडा है वहीं चाकुबाजी की तीन घटनाय दर्ज की गए, खास बात यह है कि हत्या, फैरिक, लूट और चाकुबाजी करने के बाद भी एक भी अपरादी घटना के बाद फोरन नहीं कर लेगा चाहे बीटा में 10 अगस्त को आभुशन करवारी की लूट पाठ के दवरान हत्या की बात हो, या फिर 12 अगस्त को प्योजियों, सुबा में टहलने के दवरान ट्रास्पोर्टर की गोलियों से चलनी करने की पाद गोलियां बरसाकर अपरादी अराम से बाइक से खडार हो गया और पुलिस देखती ही रहा दिगर बात है कि सुचना मिलने के बाद पुलिस मौके भारदात पर पहुंची और मामले की च्छान भी दिदी हत्या और गोलिबारी के बाद पुलिस सी सी टीवी कैमरे खंगालने और खोखा बटोडने में व्यस्ति दिखी अगर बात बीते जुलाई महा की तरे तो पूरे महीने में हत्या की 16 बारदाते हुई पहता को संधा जाना बहर हार वर्स 2021 में कानून ब्यवस्था नितिश सरकार के लिए अचानक ही सबसे बड़ी चिंता का पिसे बन गया पिछले वर्स बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बाद नितिश कुमार से लोग किसी बड़े बदलाव की उमीद कर रहे थे लेकिन वीते फड़वडी माह में इंडिको के इस्टेशन मैनेजर रुपेश सी की संसनी खेज हत्या के बाद से सरकार को कटगड़े में खड़ा कर दिया इस हत्या ने बिहार के सहरी मध्यवर्व को चिंता में डाल दिया कि अगर राजी की राजधानी में ऐसा हो सकता है तो कहीं भी हो सकता है फिर आम जन सुरच्छित कैसे रहेंगे आपने देखा होगा कि मुख्यमंत्री निटीस कुमार को सार्जनिक तोर पर पुलिस महानिदेशक को फोन लगा कर हिदायत देनी पड़ी आम तोर पर ऐसा नहीं होता कि किसी परदेश का मुख्यमंत्री डीजीपी को हिदायत दे कि आप फोन क्यों नहीं उठाते आखिर इसकी जवरत ही क्यों पड़ी जाहिर है मुख्ध मंत्री दवाब में थे क्योंकि वे नहीं जानते नहीं चाहते कि उनकी सुसासन बावू की छवी में कहीं भी दरार पड़ी नितीस को जानने वाले कहते हैं कि वो अपनी छवी को लेकर हमेशा ही काफी संदेदन सील रहते हैं वर्सों से बनाई गई छवी को वो थुमिल होते नहीं देख सकते वहें इन दिनों मुख्ध मंत्री के उपर दवाब इन न सिर्फ विपक्षी आरजेडी से हैं बलकि सहयोगी बीजेपी के अंदर भी बहुसे लोग दवी जुवान में बोलने लगे हैं कि उनसे ग्रीव विभाग संभल नहीं रहा है इसलिए गुंडे बदमासों का मनोवल बढ़ता है कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं कि बीजेपी के लोग नहीं चाहते कि ग्रीव विभाग नितीष कुमार के पास रहें लेकिन सीएम नितीष के बीजेपी सिर्ष नित्रित उसे अच्छे संबद है इसलिए ऐसा होता फिलहाल मुम्किन नहीं दिखने वैसे रावायक भी यही है कि ग्रीव विभाग हमेशा ही मुख मंत्री के पास ही रहें मुख मंत्री और डीजीपी दोनों इसी तर्ग के पीछे छुपना चाहते हैं कि हालियाग हटनाओं को संसनी बना कर पेस किया गया सच्चाई यह है कि पिहार अपराद के मामले में देश में 22 नंबर परे है लेकिन इससे न तो विपच्च संतुष्ट है और नहीं मिडिया और नहीं आम जन्त अब जब तक राजधानी पटना में अपराद नहीं थमेगा आवाम को एक बंद कमरे में खुद को कैद रखना ही जीने के लिए सुरक्षित उपाए दिख रहे हैं क्योंकि खौफ में है पटना झाल